अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छा, जो आज हमारा लेक्चर है वो है हमारा class 9th का biology का टॉपिक है Frog. हमारा टॉपिक का आज नाम है Frog, जो कि class 9th biology book chapter number 1 का टॉपिक है। ये मोस्टली लॉन्ग क्वेश्चन में भी पूछा जाता है और अक्सर शॉर्ट में भी पूछा जाता है। शॉर्ट में तो हमेशा ऐसे ही आता है कि write the scientific name of frog, यानी कि Frog का जो scientific name है वो आपने लिखना होता है। और अगर लॉन्ग में आता है तो ये जो चार पांच लाइनें लिखी हुई हैं जस्ट आपने यही बतानी होती है। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले उन्होंने क्या लिखा है, Frog scientific name Rana tigrina. जैसे कि मैंने भी आपको बताया है कि ये शॉर्ट में पूछा जाता है कि write the scientific name of frog, तो आपने जिस Rana tigrina उसका नाम लिखना होता है। और इसके अलावा ये समटाइम एमसीक्यूज़ में भी आ जाता है कि Rana tigrina is the name of frog, mustard plant, crow, मतलब इस तरह से डिफरेंट एमसीक्यूज़ में भी ये बन के आ सकता है। इसमें उन्होंने बताया है कि जो Frog होता है इसके पास एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होती है। मल्टी सेलुलर का मतलब होता है एक से ज़्यादा सेल से मिलकर जो बनी होती है ऑर्गेनाइजेशन, उसको हम कहते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। यानी कि इसकी जो बॉडी होती है उसके अंदर ऑर्गन सिस्टम भी होता है और हर ऑर्गन सिस्टम जो है वो हर एक ऑर्गन के ऊपर मुश्तमिल होता है। All the organs are made up of the scientific tissue, specific tissues, और हर ऑर्गन जो उसका होता है वो स्पेसिफिक टिश्यू का बना हुआ है। जैसे कि एपिथेलियल टिश्यूज़ भी इसमें मौजूद हैं, ग्लैंडुलर भी मौजूद हैं, मस्कुलर, नर्वस सिस्टम वगैरह, ये सारी इसके अंदर टिश्यूज़ मौजूद हैं, इसलिए इसको मल्टी सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन कहा गया है। इसके अलावा some organs and organ system of frog have been described in practical activity given. जैसे कि हम लोग class 9th में, टेंथ में, स्पेशली 9th और टेंथ के जो प्रैक्टिकल्स होते हैं उनमें फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के प्रैक्टिकल्स होते हैं। इवन के जब आप लोग इंशाल्लाह बीएससी लेवल तक जाएंगे उसके अंदर या मास्टर्स लेवल तक भी हम Frog का जो है ऑपरेट करते हैं या मतलब इसको प्रैक्टिकल हम लोग पढ़ते हैं, तो उसमें ऑर्गन्स और ऑर्गन सिस्टम जो है Frog का वो डिस्क्राइब किया हुआ है। लेकिन अगर आपको लॉन्ग क्वेश्चन में आता है class 9th के अंदर तो आपने जस्ट इतना ही बताना है कि इसका scientific name, सबसे पहले आप हेडिंग देंगे scientific name Rana tigrina, फिर उसके बाद आप हेडिंग दे देंगे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, फिर आप लिखेंगे frog shows a multi cellular organization, the body is made up of the organ system and each organ system consist of the related organs. बस यहाँ तक लिखेंगे। और फिर इसके बाद इसकी आप जो डायग्राम है आप Frog को बनाना चाहते हैं, अगर आपकी डायग्राम अच्छी है, अगर आप ड्राइंग अच्छी कर लेते हैं तो फिर आप इसकी ये ड्राइंग में इसको ड्रॉ भी कर सकते हैं। तो यही आज हमारा टॉपिक था जो कि हमने डिस्कस कर लिया है। इसके अलावा कोई चीज़ आपको अगर ना समझ आए तो काइंडली आप लोग पूछ लीजिएगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।